बिहार में एक ही परिवार के चौदह लोगों को जेल की सजा मिली है। अदालत ने एक ही परिवार के चौदह लोगों को जेल भेज दिया है। तेरह लोगों को तीन तीन साल जेल में बंद रहना होगा, तो वहीं एक आरोपी को पाँच साल की सजा सुनाई गई है, जिसमें महिलाएँ और पुरुष सब शामिल हैं। बिहार के पूर्णिया से जब ये मामला सामने आया तो लोग हैरान हो गए कि आखिर एक ही परिवार के चौदह लोगों ने ऐसा क्या कर दिया कि उन्हें जेल में बंद करना पड़ा है और एक साथ चौदह सदस्य जिस परिवार से जेल में जा रहे होंगे उस परिवार का हाल क्या होगा। जी हाँ, पहली बार ऐसा सुनने को मिला है कि एक परिवार के एक दो नहीं बल्कि चौदह लोगों को अब जेल में बंद रहना है। एक साथ इन्हें सजा दी गई है। पूरा मामला आपको बताएँगे कि ऐसा क्यों हुआ है। अब नमस्कार, आप जनता जंक्शन देख रहे हैं और मैं आपके साथ वंदना पांडे। बिहार के पूर्णिया का मामला है जहां एक परिवार के चौदह लोग जेल में एक साथ बंद किए गए हैं। पूर्णिया में जमीन विवाद में मारपीट कर बुरी तरह से जख्मी करने के मामले में अदालत ने मुस्लिम परिवार के चौदह सदस्य को अब जेल भेज दिया है। आपको बता दें कि नौ साल के बाद, नौ साल के इंतजार के बाद ये फैसला सामने आया है, जहां पर एक आरोपी को पांच साल कारावास की सजा है, तो वहीं पांच हजार रुपए जुर्माना भी लगाया गया है। तो वहीं जो तेरह और लोग हैं उन्हें तीन तीन साल जेल में बंद रखा जाएगा और दो हजार जुर्माना वसूला जाएगा। इसमें महिलाएं और पुरुष परिवार के शामिल हैं। ये फैसला पंचम अपर जिला सत्र न्यायाधीश राजीव रंजन सहाय के द्वारा सुनाया गया है। तभी से ये जो मामला है वो पूर्णिया में चर्चा का विषय बना हुआ है। स्थानीय लोगों का कहना है कि उन्होंने पहली बार ऐसी सजा सुनी है जहां एक परिवार के इतने सारे लोग, चौदह लोग एक साथ जेल में बंद होंगे। आपको बता दें कि नौ साल के बाद पीड़ित परिवार को इंसाफ मिला है। साल दो हज़ार चौदह की बात है जब नाजमी खातून नामक महिला ने प्राथमिकी दर्ज करवाई थी और अब जाकर उसे इंसाफ मिला है। जी हाँ, नौ साल के बाद ये फैसला सामने आया है जिसमें इस नाजमी खातून को पीटने और उसे परेशान करने के मामले में एक परिवार के चौदह सदस्य अब जेल में बंद है। आपको बता दें कि नाजमी खातून ने जो शिकायत दर्ज करवाए थे वो ये था, उसमें साफ कहा गया था कि अपने पति के साथ ये बायसी में घर बनाकर रहती है, लेकिन जो लोग अब जेल में बंद हैं वो किशनगंज वाले घर पर रहते थे, जो कि नाजमी खातून का भी घर था। जमीन को लेकर अभी तक बंटवारा नहीं हुआ था, जिसे लेकर दोनों परिवारों के बीच हमेशा झगड़ा होता रहता था। लेकिन एक दिन ये विवाद इतना ज्यादा बढ़ गया कि सभी आरोपियों ने मिलकर, मतलब कि चौदह लोग जो अब जेल में बंद है, जिनके ऊपर फैसला सुनाया गया है, उन चौदह लोगों ने मिलकर इस नाजमी खातून को बुरे तरीके से पीटा था, गाली गलौज किया था। इतना ही नहीं बल्कि इनके घर का जितना भी कीमती सामान था वो सब कुछ लेकर वो लोग चले गए थे। घर में जितने भी कैश पड़े थे वो भी उन लोगों ने छीन लिया था। और अब इसी बात को लेकर पंचायत भी बैठाई गई। गांव वाले कोशिश कर चुके हैं ताकि उस मामला को शांत कराया जा सके, लेकिन पंचायत में भी उस पर कोई फैसला नहीं हो पाया। लेकिन अब मामला शांत हुआ है और वो तब हुआ है जब नाजमी खातून ने कोर्ट का दरवाजा खटखटाया, जाकर इन्होंने शिकायत दर्ज करवाई, उसके बाद जाकर ये सब कुछ फैसला सामने आया है। नाजमी खातून कहती हैं कि जब ये सब कुछ हुआ था साल 2014 में, उस वक्त इनकी हालत ठीक नहीं थी। इन्हें इतने बुरे तरीके से पीटा गया था कि कई दिनों तक ये अस्पताल में भर्ती अपना इलाज करवा रही थी। जब वो ठीक होती हैं तो वो थाने में जाकर शिकायत दर्ज करवाती हैं और साल 2014 से चल रहा ये केस अब जाकर फैसला आया है और अब 9 साल के बाद ये सजा सुनाई गई है, जिसमें एक परिवार के चौदह लोगों को ये सजा मिली है। बाकी अभी मामला सुर्खियों में बना हुआ है। लोग कह रहे हैं कि ऐसा कैसे हो सकता है कि एक परिवार के चौदह लोग जेल में बंद हो, लेकिन सच यही है कि एक व्यक्ति को पाँच साल के लिए तो बाकी तेरह व्यक्तियों को तीन तीन साल के लिए जेल में बंद किया गया है। उनसे जुर्माना भी वसूला जाएगा। बाकी अब ऐसे मामलों को लेकर आपकी क्या राय है कमेंट सेक्शन में बताइए, वीडियो को शेयर कीजिए और बाकी खबरों के लिए बने रहिए जनता जंक्शन के साथ। कैमरे के पीछे थे विशाल और मैं थी आपके साथ वंदना। धन्यवाद।